Surameraya majjapammadakkhana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surameraya majjapammadakkhana veramaṇī sikkhāpadaṃ.
Pali इतनी मज़ेदार भाषा है कि जैसे जैसे इसको समझते हैं या पढ़ते हैं तो बड़े बड़े कमाल की चीज़ निकल के आती हैं। अगर मैं ये कहूँ कि भारत के अधिकतर लोग क्षेत्रीय हैं या क्षत्रिय हैं या क्षत्रिय हैं या छाताधारी हैं या छत्र वाले हैं, तो पाली कहती है कि बिल्कुल ठीक बात है, भारत के अधिकतर लोग क्षत्रिय हैं, क्षेत्रीय हैं, छत वाले हैं, छत्र वाले हैं। क्योंकि पाली में एक शब्द होता है जिसको बोलते हैं छत्त मंगल उत्सव, यानी कि ये भारत का प्राचीन एक उत्सव है, फेस्टिवल है, छत्त मंगल उत्सव। इसमें जो ये छत शब्द है, ये छत दरअसल कहते तो हैं कि भाई जब किसी चैत्य की छत पड़ती थी, चैत्य मतलब जहाँ पर चेतना के लिए बैठते थे, जहाँ पर साधना vipassana के लिए बैठते थे, अपनी चेतना जगाने के लिए बैठते थे, या कहीं कोई ऐसा भिक्खु या कोई ऐसा बहुत जानकार व्यक्ति है जो मर गया है, अगर उसका उसके अंदर कोई अस्थि, कोई हड्डी, कोई चीज़ उसके अंदर, कोई दांत, कोई नख उसके अंदर दबाते थे, तो दबाने के बाद उसके ऊपर एक बिल्डिंग बनाते थे और उस बिल्डिंग पे जो छत पड़ती थी उसको कहते थे छत मंगल उत्सव। यानी कि छत पड़ना, रूफ पड़ना बहुत पुराना एक उत्सव रहा है और ये आज भी होता है। जब किसी के घर पर कोई लेंटर पड़ता है, कोई छत पड़ती है या कोई घर बनाता है, तो वहाँ बाकायदा एक धागा बांधते हैं जो भगवा कलर का होता है, क्योंकि भगवान बुद्ध का जो कलर था चीवर का भगवा था, और वहाँ वो कुछ बोलते हैं जो पुराने समय का त्रिशरण और panchseela होता था। और फिर वहाँ जो लेबर काम करती है उसकी दावत भी होती है, उसको लड्डू वगैरह तो आज भी खिलाए जाते हैं। और छत जब पड़ जाती है तो कहते हैं काम संपन्न हो गया, एक काम हमारा हो गया, क्योंकि पुराने समय में छत का पड़ना बहुत इंपॉर्टेंट था और आज भी है। अगर किसी मकान की, किसी ऑफिस की, किसी बिल्डिंग की छत पड़ जाए तो कहते हैं कि बाकी काम तो होता रहेगा, बिल्डिंग तैयार हो गई है। तो इसको छत मंगल उत्सव बोलते थे। ये पुराने समय का, मगध का, पाली का, बौद्ध के समय का, अशोक के समय का, और आज भी बहुत ही महत्वपूर्ण ये उत्सव है। आज इसको जगह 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 मनाते हैं, छोटे रूप में मनाते हैं। फिर ये छत से जो हो गया, इसको जैसे संस्कृत भाषा में चेंज किया तो आधा तय और पूरा तय जो छत था उसको छत्र कर दिया, क्योंकि आधे तय और तय को उन्होंने त्रय में बदल दिया। त्रय शब्द पाली का नहीं है, त्रिशूल नहीं है, त्रिशूल है, यानी तीन सील हैं, तीन सूत्र हैं, तीन सूल को तीन सूत्र को त्रिशूल बोला गया। जहां जहां ती आया, जैसे ती रत्न हो गया, ती रत्न हो गया, तो उसको त्रिरत्न बोला गया। जहां जहां ती शब्द आया उसको त्रि कर दिया गया, तो ऐसे ही छत को छत्र कर दिया गया। और जो ये छत्र बना, क्योंकि जो छत्र है या छत है, इससे छाता बना हुआ है, यानी कि सर के ऊपर कोई भी अगर चीज होती है तो उसको छत बोलते हैं। बड़ा है मकान का तो छत हो गया, और कोई अगर कपड़े का बनाकर बांस पे लटका के जल रहा है या कोई पत्ता लेके चल रहा है आपके सर के ऊपर, तो उसको भी छत्ती बोलते हैं। बाद में इसको छत्र बोला गया। तो दो रूप हो गए, यानी जो आज के समय का ओरिजिनल शब्द है वो छत है, छत हम बोलते हैं, मगर एक छत से जो छत्र बनाया उसको थोड़ा छोटा कर दिया। यानी कोई व्यक्ति है, उस व्यक्ति के पीछे कोई आदमी अगर छाता लेके खड़ा होता है, छत से ही छाता बना हुआ है, तो छाता लेके अगर खड़ा हुआ है तो कहते हैं कि ये इसका छत है, छत को बाद में छत्र कह कहने लगे। तो जो राजा होते थे या जो साहूकार होते थे या जो कोई प्रमुख आदमी पढ़ा लिखा होता था, यहाँ तक कि थाईलैंड के अंदर जो भिक्खु हैं वो अपने छत्र को अपने साथ लेके चलते हैं। यानी वो जंगल में जाके जो साधना vipassana करते हैं, तो आपने फोटोज़ में देखा होगा जगह जगह वो पेड़ के ऊपर एक छत्र छाता जैसा बांध देते हैं, जिससे कि मक्खी मच्छर उनको परेशान ना करें या धूप वगैरह ना लगे उनको, और वो अपना ध्यान आराम से जंगल में करते रहें, सुरक्षित रहें। ये छाता आज भी चलता है और छत्र भी आजकल चलता है। मगर जो छाता लेके पीछे आदमी खड़ा होता था, ये मानते थे कि ये रसूख वाला आदमी है, अच्छा आदमी है, अच्छा व्यक्ति है, इसलिए उसको कहते थे कि ये क्षत्रिय है, क्षत्रिय है। यानी कि इसके पीछे एक आदमी चलता है तो ये एक रसूख वाला, एक बढ़िया ईमानदार अच्छा आदमी है, इसलिए ये क्षत्रिय आदमी हो गया, इसके ऊपर छत चलती है तो क्षत्रिय हो गया, तो वो क्षत्रिय आदमी हो गया। बाद में और ज़्यादा जब इसका रूप बदला तो जो मन के द्वार होते थे, यानी मंदर होते थे, जहां मन को हम दुख दर्द दूर करते थे, मंदर होते थे, वहां की जो बिल्डिंग बनती थी उनके बिल्डिंग के ऊपर बुर्जी लगने लगी। खास तौर से जो बुद्ध के स्तूप होते थे उनके ऊपर तो वो धातु के बनने लगे। तो ऊपर जो आपने देखा होगा कि कहीं पीतल के, कहीं लोहे के जो बुर्जियां होती हैं, ऊपर जो शिखर होते थे, उनको भी छत्र कहने लगे। फिर बाद में और जब रूप बदला तो जब ये स्थिति बदल गई और मंदिर बन गए और वहाँ पूजा पाठ का काम आरंभ हो गया, तो सोने चांदी के मुकुट कहते हैं कि छत्र को चढ़ा रहे हैं, यानी मुकुट को छत्र कहने लगे। यानी जो छत जो शब्द है वो कहाँ से होता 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 और कहाँ जाके रुका आके आज के समय में, यानी आज भी उसको मानते हैं। मगर जो दूसरी तरफ जो शब्द है वो है खेती है, यानी जिस जिसके पास खेत थे, जिन्होंने खेत बनाए, उनको बाद में संस्कृत भाषा में खेतीय की जगह क्षेत्रीय कहने लगे, यानी खेत की जगह क्षेत्र कहने लगे। जो पाली में खेत था उसको संस्कृत भाषा में आधे के और ख को छह बना दिया गया और क्षेत्र में बोलने लगे। तो यानी जिनके पास खेत थे वो खेतीय हो गए और जिनके पास छाता था वो क्षत्रिय हो गए। इस तरह से दोनों ही शब्द मिक्स हो गए बाद में, यानी क्षत्रिय उनको बोलते हैं जो छाता लेके चलते थे, तो यानी कि जो खेत में काम करते हैं वो खेतीय हैं और खेतिया को क्षेतीय बोलने लगे, क्षेतीय से वो अपने आप को क्षत्रिय कहने लगे। और जो छाता लेके चलते थे वो लोग छाताधारी हो गए, यानी कि क्षत्रिय हो गए, क्षत्रिय हो गए। फिर बाद में ये दोनों शब्द मिक्स हो गए, मिल गए, तो क्षेत्रीय और क्षत्रिय लगभग एक से बोले जाते हैं, जबकि इनके मतलब अलग-अलग हैं। जो क्षेत्रीय है, जो क्षत्रिय है उसके पास क्षेत्र है, खेत है, और जो क्षत्रिय है उसके पास में छाता है। तो इस प्रकार से अगर आपके पास में छाता है तो आप क्षत्रिय यानी कि छातेधारी हो जाएंगे, छाते वाले हो जाएंगे। कैसा भी छाता है, छोटा है, काला है, नीचा है, अगर छाते में चलते हैं या आपके सर पर छत है, जहां आप मकान में रहते हैं, चाहे वो भूसे की है, चाहे वो लोहे की है, या सीमेंट की है, या टीन की है, या पत्थर की है, अगर आपके सर के ऊपर छत है तो आप क्षत्रिय हो गए। तो बहुत सिंपल सा पाली के अंदर ये बिल्कुल क्लियर है। इसलिए आप क्षत्रिय भी हैं और आपके पास खेत है तो आप खेतीय भी हैं, क्षेत्रीय भी हैं, इसलिए कोई डाउट करने वाली बात नहीं है। अगर भारत के सारे लोग अपने आप को ये कहते हैं कि वो क्षत्रिय हैं, क्षत्रिय हैं या क्षेत्रीय हैं, तो वो गलत नहीं कहते, वो बिल्कुल ठीक कहते हैं। अगर आपके सर के ऊपर छत है तो आप क्षत्रिय हैं और आपके ऊपर खेत है आपके पास तो आप खेतीय हैं, आप क्षेत्रीय हैं। धन्यवाद।